कि ऑप से चलन वाले आप डेली आते हैं वो कुछ बड़ा अजीज सक बड़ा से जला हूँ अथा पड़ा है ऐसा रग़रे किसी में दिला रख था है ते लो आगे चलते हैं है गाइस वो कम बैक तो दे चैनल तो मेरा नाम दीपती है और आज मैं आई हूँ अशोख विहार तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैं अभी खरी हूँ हांटेड वाले फ्लाइवर पर मेरे चैनल पर काफी देम से रिक्वेस्ट आरी थी कि आप अशोख विहार में जो हां तो उतने अच्छे से वो जगह देख पाती है क्योंकि अंधेरा होता है और हम एक छोटी सी लाइट यूज करके वीडियो बनाते हैं तो या तो मैं अपने आपको दिखा सकते हूँ या वो थोड़ी बहुत जगह दिख पाती है आपको तो आज इसलिए मैंने डिसाइड कि कि पहले मैं आपको यह डे व्लॉग बना के दिखाऊंगी और जब इसको इस वीडियो को आप 50,000 लाइक पर पहुंचा देंगे उसके बाद में यहां का नाइट व्लॉग बना के आपको दिखाऊंगी तो इस टाइम आप देख पा रहे हो मेरे बीचे ना अशोक विहार का हांटेड फ्लाइओर है और यहां पर अभी तो बहुत सारे ट्राफिक चल रहा है तो अभी हमने अपनी गाड़ी जो है ना साइट में यहां पर पार्क हुई है और अब हम जाएंगे थोड़ा सा आगे कही अपनी पार्क करेंगे और उसके बाद जो है ना फिर मैं आपको तब तक आप बने रही है अभी मैं आपको थोड़ा सा रेलवे ट्राइक दिखा देती हूं और फिर हम चलेंगे नीचे की तरफ और यह जारी है ट्रेन यहां से और यह है पूरा ट्राइक और यहां पर कुछ गायवाई बंदी हुई है और यह पूरा जुगी एरिया है मतलब जोपड़िया पड़ी हुई है दोचार यहां पर ट्रेन जा चुकी है और एक ट्रेन इधर से आ रही है पर तो गाड़ी पार कर दिया है सत्यवती कॉलिज के बाहर और यहीं से पैदल जाके आपको वह रेलवे ट्राक दिखाएंगे और वह जो हांटेड एक्जेक जगा है वह दिखाएंगे एक्जेक क्योंकि बेसिक्ली वह वह वाला फ्लावर है जिसके उपर से चुड़ाल भाग कुल बोड के भारना पेड़ लटका पड़ा है तो यह सत्यवती कॉलिज है और यह यहां पर इसकी गाड़ी पार्किंग है और सामने है वह एक पराठे वाला उसके पराठे बहुत ज़्यादा फेमस हैं वह खाया करते थे तो अब चल रहे हैं हमें आप मुझे रास्ते में दिखा ही बहुत हॉंटेड सी एक जगह एंग हाँ हाह था रात को यहां इतनी दूर तक आंगा तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं था अच्छा है कि में लोग ना रही हो ताकि आप लोग देख सके हैं हम लोग नीचे तो आ चुके हैं और सब ने पूला थोड़ा सेफ केरफुली जाना क्योंकि न यहां पर चोर वोर स्नाचर्स जादा होते हैं और अपना सारा समान जोड़ा समाल के रखना समान तो समाल के रख लें पर कैमरा तो निकालना बहुत जादा ज़रूरी है तो एक्जेक्ली यह है वो रेलवे ट्राइक और मैं आपको लेकर चलती हूँ फ्लायोर तक फ्लायोर तक जाएंगे हम वापस आ जाएंगे और जो है थोड़ी जगा हमारी इंडियन रेलवे जो को तो बहुत दूर की बात है यहां पर तो दिन में भी एक भी बंदा नहीं दिखाई दे रहा और अब ट्राक के आसपस कोई भी बंदा नहीं है सो अब मैं आपको लेकर चलूंगी वह सामने वहां ट्राक तक और उसके बाद हम वापस जाएंगे गाड़ी तक और फिर उसक चलती रहांगी और क्योंकि वह साथ वाले ट्राक से आ रही है तो मेरा यह वह भी खाली है और गयाई असा लग रहे है कि फ्लायर बहुत पास दिख रहा होगा आपको शाद वीडियो में इसना हम फाइनली वह फ्लायर तक आचुके हैं और इस फ्लायर तक आने के लिए सब्सक्राइब करते हैं और यहां पर यहां पर ना मेरे पीछे मैं आपको जैसे दिखाया है कि एक छोटा सा जगा है तो यह भाई मेरे साथ है भाई हापर क्या होता है चावल किस चीज के होते हैं यह फोड़े बहुत बहुत वह आफर से डालते ना तर यह बहुत उतारता है कि बूध वह अच्छा एक और चीज के लिए मैं यहां पर आई तो यहां पर क्या भूत होते हैं उपर एक लेड़ी सुना है मैंने जो वाइड कपड़ों में गाड़ी के पीछे भागती है तो गाड़ी रोक के उनको पकड़ती हैंगी हाँ एक जनी देखा है तो एग्जेक्ट अब यह वहली जगा पर है यहां पर एक मंदिर बना हुआ है मंदिर का तो बता नहीं था क्योंकि जितने भी यूट्यूबर से सब ने फ्लावर को उपर से दिखाई है तो अब यहां के ना वही बात है कि थोड़ा अजीव सा तो लगी रहा है क्योंकि थोड़ा पसीना सा चूट रहा है और अब मैं जा रही हूँ ऊपर की तरह आफ आपको उपर से दिखाएंगे तो यह भाईया ने जैसे बताई दिया है तो उसका कोई नाम है उसका उन्हों ने देखा था कि रात को जो है कोई लड़की खड़ी है है वाइट कपड़ों में और पीछे भागती है वो गाडियों के पीछे भागती है अच्छा चलो ठीक है भाई अब मैं यहां से चल रही हूं और अल्रीड जैसा आप देख पा रहे हो मतलब बहुत पसीना रहा है मुझे यह थोड़ा नेगीटिव तो है कुछ हो सकता है कि फ अब हम यहां से निकल रहे हैं आगे की तरह फॉर फ्लायर के उपर जाके वापस हम अपनी गाड़ी तक जाएंगे चल भाई अब है अजीब सा ही था कुछ क्या बोलू मैं आपको अजीब सा था तो मुझे लगा पार्क में मैं पांच मिनिट बैट के फिर आगे की तरफ जाओंगे और तब तक मैं थोड़ी सी बाते आपसे कर लेती हूं यह पार्क जो है बिल्कुल बिल्कुल जुड़ा हुआ है वो बारा जाता है ऐसा मुझे उन बच्चों ने बताया और उन्होंने तो यह भी बोले कि जो रेलवे ट्राक सी जो कटके मर जाते हैं उन लोगों की जो है आत्मा यह भाटकती है और फ्लायर पर जो लेडी दिखती है वो उस बच्चे ने बताया कि उसका कोई दोस्त है नाइ तो इसका रीजन तो मुझे भी नी पता कि वाइट कपड़ों में ही क्यों दिखता है और बाकी जो भी मुझे एकजेक्ट वहाँ पर दिखा वो मैंने एकजेक्ट आपको दिखा दिया हो सकता है जब भी मैं नाइटी इसका व्लॉग बनाऊंगी तो मैं आपको फ्लायर के पर दिखाऊंगी आसपस जो भी पॉसिविलिटी होगी उतना एक्सप्लोर करूँगी बट रेलवे ट्राक के नीचे तो एनिहाओ में नहीं जाऊंगी क्योंकि वहां का जो एरिया है जो सराउंडिंग से उस रेलवे ट्राक की वह बहुत नेगिटिव है और वहां पर सारी ज आपके उनके गढ़ों में जा सकें वाकी आपको कैसा लगा है मतलब लगता है कि कुछ पॉसिबिलिटी है कुछ नेगिटिव्टी है यहां पर मतलब मेरी वीडियो में देखके कैसा लगा वो मुझे आप कमेंट करके बता देना अगर आप इसका नाइट व्लोग देखना जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है मुझे 50,000 लाइक्स चाहिए मेरी इस वीडियो पर तो इसके बाद मैं नाइट व्लोग यहां का बनाऊंगे और मेरा भी कुद का बड़ा मन है यहां की नाइट मतलब नाइट जो भी चीजे आए उनको कवर करने का अगर मेरी वीडियो पसंद आईए तो इस वीडियो को लाइक कर देना और जो नए हैं वो सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके जरूर बता देना कि आब आगे क्या आप लोग चाहते हैं और बागी सब आपके हाथ में गया है मैंने जैसा कहा था कि मैं जाते वे आपको एक बर दुबारा दिखा दोगी तो अब हम निकल रहे हैं यहां से और फ्लायर जो है यह है सकते होती कॉलिच वाला ही फ्लायोवर है यह एट से गए है मेरे और लेट से हम वापस बाहर निकल के आई हैं और अब ऐसा लग रहा है उतना गंदा सा मतलब लग रहा था महाँ चल के और अब ऐसा लग रहा है मैं पहले घर जाके नहाल हूं भाई सो गाइस बाबाई मैं मिलती हूं बहुत जल्दी विद नाइट व्लोग